hello friends, Bioworld में आप सभी का स्वागत है। आ जाइए सभी लोग, सभी को गुड मॉर्निंग। आज हम लोग क्या सीखेंगे, ह्यूमन रिप्रोडक्शन में जो है मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को आज जो है क्लियर कर लेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले बात आती है रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन क्या होती है? जनन, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन वह प्रक्रम है जिसके द्वारा जीव क्या है, अपने ही जैसे संतानों की उत्पत्ति करते हैं। ऐसा नहीं कि कोई अगर मेल है, that means कि मनुष्य है, तो वह जानवर को उत्पन्न करेगा। अगर मे बी अगर कोई इवोल्यूशन के कारण ऐसा हो भी गया तो वो सर्वाइव नहीं करता है, ठीक है। अगर सेम नहीं हुआ तो वो ज़्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं करता, एक से दो घंटा या मर जाते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, अपने जैसे ही संतान अगर होते हैं तो वही सर्वाइव कर पाते हैं, ठीक। तो आप बोलिएगा कि सर जनन क्यों ज़रूरी है, ठीक। कभी कभी हमारे मन में आता है ना कि जनन क्यों ज़रूरी है, क्यों होना चाहिए रिप्रोडक्शन, नहीं होना चाहिए। तो जनन के जो है कुछ महत्वपूर्ण लाभ हैं, इसीलिए जो है जनन ज़रूरी है। पहली बात तो ये कि इंक्रीज इन पॉपुलेशन, पॉपुलेशन की वृद्धि में, ठीक है। पॉपुलेशन मतलब क्या होता है, जनसंख्या, जनसंख्या, और इंक्रीज मतलब तो बढ़ना होता है, ठीक है। आबादी के वृद्धि में जनन से जीव की संख्या में वृद्धि होती है, जिससे जीवों की आबादी में वृद्धि होती है, ठीक है। क्या होता है, जीवों की आबादी में वृद्धि होती है, यानी कि जनसंख्या में वृद्धि होती है। तो क्या ये जरूरी है आबादी में वृद्धि? बताइए क्या ये जरूरी है? बिल्कुल ज़रूरी है, लेकिन एक लिमिटेशन में। ये नहीं कि बहुत बहुत होते जा रहा है, जैसे अभी इंडिया का वर्तमान समय में स्थिति हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पर एक स्ट्रिक्ट रूल चाहिए कि बस दो ही बच्चे, दो ही अच्छे, ठीक है। लेकिन ये गलत है, क्योंकि जनसंख्या जैसे बढ़ेगा तो हमारे पास संसाधनों की कमी होगी, ठीक है, जॉब्स की कमी होगी, जिसके कारण हम बेरोजगार होंगे, गरीबी बढ़ेगी, उससे क्या होगा, महंगाई बढ़ेगा।
जब तक कोई स्ट्रिक्ट रूल नहीं बनेगी तब तक जो है यहाँ पर कोई नहीं मानेंगे कि कम बच्चे जो होते हैं वो ज़्यादा अच्छे होंगे।
इनडायरेक्टली सब चीज़ जो है ना जनसंख्या पर ही आएगा, अगर आप सोच के देखिएगा तो। लेकिन क्या वो बढ़ना ज़रूरी नहीं है? बिल्कुल ज़रूरी है, लेकिन एक लिमिटेशन में, ठीक ना।
यहाँ पर है कि हम दो हमारे होने दो जितने भी हो रहे हैं, क्योंकि भगवान का दिया हुआ प्रसाद है, है ना।
दूसरा नंबर आता है मेंटेनेंस ऑफ स्पीसीज, ठीक है। अब जनसंख्या क्यों बढ़ना जरूरी है, तो दूसरा पॉइंट है उसके लिए मेंटेनेंस ऑफ स्पीसीज, यानी कि जातियों के अनुरक्षण में, ठीक है।
जनन द्वारा ही जीवों की एक पीढ़ी अपनी अगली पीढ़ी को तैयार करती है, ठीक है। जनन के द्वारा ही क्या करती है, अगली पीढ़ी को तैयार करती है। यह परिक्रम प्राकृतिक में निरंतर चलता रहता है, ठीक ना, चलता रहता है हमेशा से। और इससे क्या होता है कि कभी कोई स्पेसीज खत्म नहीं होता। जैसे देखिएगा कि बहुत सारा स्पेसीज खत्म हो गया, that means कि जनन का जो नेचर था उनमें वो कम होते जा रहा था या खत्म हो गया, इसीलिए उस प्रजाति का या उस प्राणी का विनाश हो गया। तो जनन जरूरी है अस्तित्व में रहने के लिए, ठीक ना। उसके बाद है inheritance of useful character. Useful character का इनहेरिटेंस होना भी जनन का ही एक प्रक्रम है, ठीक है। आपके अंदर जो मानवता वाला गुण आया है किससे आया है, जनन के फलस्वरूप ही आया है, ठीक। तो यूजफुल कैरेक्टर तो सारे नहीं होते हैं। सपोज that अभी सचिन तेंदुलकर ले लो, तो उनके अंदर क्या है, वो वाला कैरेक्टर था वही उनके बेटा में आया है। मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं आ जाते लेकिन आते हैं, ठीक है। तब वो उस तरफ में अगर मूव कीजिएगा तो आप वो उसी पथ पे आगे बढ़ जाइएगा, अगर वो छोड़ के उस डायरेक्शन को कुछ और बढ़िएगा तो फिर आप ही जानिए क्या क्या बनिएगा, ठीक ना। तो ये सारी होती हैं जनन के महत्वपूर्ण लाभ, ठीक है। अब आप लोग बताइए, ह्यूमन यूनिसेक्सुअल होते हैं कि बाइसेक्सुअल होते हैं? बिल्कुल यूनिसेक्सुअल होते हैं। यूनिसेक्सुअल को क्या बोलते हैं हिंदी में? एक लिंगी, ये ना बोलते हैं एक लिंगी, एक लिंगी, ठीक है, ये बोलते हैं हिंदी में। एक लिंगी का मतलब क्या हुआ कि ह्यूमन में मेल रहेगी तो उसके पास भी सिर्फ एक रहेगा, एक पार्ट रहेगा, और फीमेल है तो उनके पास ही एक रहेगा। मेल फीमेल दोनों का जो होगा कैरेक्टर अलग अलग होगा, ठीक ना। एक ही में रहने वाला जो होता है कॉम्प्लेक्स होता है, लेकिन ये जो यूनिसेक्सुअल होते हैं ये बड़ा सिंपल होते हैं, ठीक ना। तो ये क्या होते हैं, सिंपल होते हैं। यूनिसेक्सुअल को और किस चीज़ से बुलाया जाता है, याद रखिएगा डायोसियस से। किससे? डी आई ओ, ठीक है, E dioecious, C I O U S, ठीक है, डायोसियस। यूनिसेक्सुअल को एक और नाम से बोला जाता है डायोसियस, ये भी इन्हीं का टर्म है, तो याद रखिएगा। कहीं पर हो सकता है डायोसियस दे दिया जाए कि इनमें से डायोसियस कौन है, मेल भी दे दिया रहेगा या फीमेल भी दे दिया रहेगा, यानी कि यूनिसेक्सुअल में से कोई एक प्राणी दे दिया रहेगा, एग्जाम्पल में पूछ देगा, तो टर्म को याद रखना है, ठीक ना, सेम टर्म है। चलिए यहाँ तक तो सभी लोग जानते होंगे।
बिल्कुल जानते होंगे। चलिए अब मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट पढ़ते हैं आज, पहले स्टार्ट करते हैं, फिर जो है हम लोग फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट पढ़ेंगे। चलिए अब मेल का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के बारे में पढ़ते हैं। मेल का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कौन सा होता है? टेस्टिस होता है, ठीक है। और टेस्टिस को ही प्राइमरी सेक्स ऑर्गन या प्रमुख जनन अंग कहते हैं, ठीक है। टेस्टिस को ही पुरुष का प्रमुख जनन अंग कहते हैं, ठीक ना। मेल का प्रमुख जनन अंग जो होता है टेस्टिस ही होता है। टेस्टिस प्रमुख जनन अंग क्यों होता है? क्योंकि इसमें जो है मेल गेमिट यानी कि शुक्राणु, स्पर्म जिसको बोलते हैं हिंदी में, सॉरी इंग्लिश में स्पर्म बोलते हैं, हिंदी में शुक्राणु बोलते हैं, ठीक ना। ये आप लोग के हिंदी इंग्लिश के चक्कर में ना मैं कभी उल्टा पुल्टा हो जाता हूँ, ठीक। तो क्योंकि इसमें जो है स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, शुक्राणु बनते हैं इसमें, शुक्राणु बनते हैं, ठीक है। किसमें बनते हैं? तो टेस्टिस में शुक्राणु बनते हैं, इसीलिए जो है, और शुक्राणु क्या है? मेल गेमिट है, ठीक ना। मेल गेमिट क्या है? स्पर्म है। शुक्राणु को इंग्लिश में बोलते हैं स्पर्म। इंग्लिश वाले भी कुछ स्टूडेंट हैं, तो अब हमें टेंशन होती रहती कि इंग्लिश में बताना ठीक रहेगा या हिंदी में बताना ठीक रहेगा। तो ज़्यादातर बच्चे जो है हिंदी वाले ही हैं सर ना। चैट आप लोग की इसीलिए ऑफ हुई है ना कि आप लोग जो है ज़्यादातर जो है चैट में जो है लव सब की बातें होने लगी है। हम देख रहे हैं, नज़र हम मेरा भी रहता है चैट पे, ठीक ना। तो अब सब कुछ जो है चैट वाला बंद कर देंगे। अब आप लोग कमेंट में ही सारा कुछ आंसर देना होगा आप लोग को, ठीक। आज से जो है चैट उट बंद रहेगा, क्योंकि वहाँ पर देख रहे हैं कोई किसी को ब्यूटीफुल बोल रहा है, कोई किसी को कुछ और बोल रहा है, मतलब उसी के लिए चैट है क्या? चलिए ठीक है, कमेंट ही रहेगा आपसे, ठीक। आज से नो चैट, अब कमेंट रहेगा। कमेंट पे हम जो है बाद में भी पढ़ सकते हैं कमेंट को, और चैट तो उसी टाइम पढ़ सकते हैं, बाद में तो पढ़ नहीं सकते हैं। तो आज से कमेंट ही रहेगा, कमेंट में ही आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर देने होंगे। जो भी आपका क्वेश्चंस होगा कमेंट में ही पेस्ट करना होगा आपको लिख करके, ठीक ना। और आपके रिप्लाई भी कमेंट में ही मैं दूंगा। चलिए अब जो है मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, उसको थोड़ा जो है डायग्राम के दृष्टिकोण से देखते हैं, ठीक है। चलिए ये हो गया आपका मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट का डायग्राम, ठीक। ये क्या है? टेस्टिस है, ठीक। और टेस्टिस के बाहर जो एक आवरण रहता है मोटे चमड़ी का या मोटे त्वचा का, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं?
R O T U M, ठीक है, स्क्रोटम। हिंदी में बोलते हैं वृषण कोश। हिंदी में भी लिख दूँ क्या? चलिए लिख देता हूँ, वृषण कोश। राइटिंग अच्छा ना हो तो हंसना मत तुम लोग, ठीक ना, बस समझ जाना, अपने कॉपी में अच्छा से नोट कर लेना है। ये हो गया वृषण कोश। स्पर्म का फॉर्मेशन किस में होता है? टेस्टिस में होता है। चलिए इस फिगर में हम लोग जो है मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को थोड़ा और बेहतर तरीका से देख पाएंगे। तो यहाँ ये देखिए क्या है, टेस्टिस है, और यहीं पर जो है स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। और यहाँ से जो है स्पर्म फॉर्मेशन होने के बाद निकल के आती है एपिडिडर्मिस में। एपिडिडर्मिस से होते हुए कहाँ जाता है? डक्ट डिफरेंस में जाता है, और कहीं कहीं पर आपको दिखाई पड़ेगा वास डिफरेंस, ठीक है। तो वास डिफरेंस इस नली का नाम है। यहाँ से स्पर्म पहुँचता है, यहाँ पर पहुँचता है, उसके बाद पहुँचता है कहाँ? सेमिनल वेसल में। सेमिनल वेसल में क्या करता है? सेमिनल वेसल का क्या काम होता है? स्पर्म को मोटिलिटी प्रदान करता है ये, ठीक है, स्टेबिलिटी प्रदान करता है और प्रमोट करता है, ठीक है, प्रमोट करता है इस ये स्पर्म को। उसके बाद स्पर्म कहाँ आता है? प्रोस्टेट ग्लैंड में आता है, ठीक है। प्रोस्टेट ग्लैंड का क्या काम है? ये जो प्रोस्टेट ग्लैंड है ये प्रेस डालता है, यानी कि प्रेशर डालता है यूरेथ्रा में आने के लिए। और ये क्या करता है? प्रेशर डालता है कि यहाँ से जाकर के इजाकुलेट जो हो तो वो थोड़ा स्पीड में हो, ठीक ना। ये क्या करता है? प्रेशर डालता है, ठीक है। उसके बाद जो है इससे कुछ लिक्विड निकलते हैं। लिक्विड क्या करता है? यूरेथ्रा का जो मीडियम होता है, नली जो होता है यूरेथ्रा का, वो एसिडिक हो जाता है यूरिन के कारण। यूरिन यानी कि पेशाब जो बार बार आदमी करता है उसके कारण क्या होता है, ये जो एरिया होती है यानी कि ये जो नली होता है वो क्या होता है, एसिडिक हो जाता है। तो प्रोस्टेट ग्लैंड से जो होते हैं कुछ लिक्विड निकलते हैं जो क्या करते हैं, इस मीडियम को यानी कि इस नली को क्या करते हैं, नॉर्मल कर देते हैं, ठीक है, नॉर्मल कर देते हैं यानी कि उदासीन कर देते हैं। और प्रोस्टेट ग्लैंड से कुछ लिक्विड निकलते हैं, एम ई एन, सीमेन, ठीक है, सीमेन, उसके बाद सीमेन कहलाने लगता है। यहाँ तक स्पर्म रहता है, सेमिनी, सेमिनल वेसल्स तक क्या रहता है, स्पर्म रहता है। उसके बाद जो है उसका नाम सीमेन बन जाता है। अब आती है इजाकुलेटरी डक्ट। इजाकुलेटरी डक्ट का क्या काम है?
बताइए। जब सारा कुछ बन गया तो इजैकुलेटरी डक्ट क्या करेगा, डिलीवर्ड करेगा, ठीक है। प्रोस्टेट ग्लैंड से पहले होते हैं इजैकुलेटरी डक्ट। यहाँ पर चलिए कलर बदल के मैं दिखा दे रहा हूँ, देखिए यहाँ पर है इजैकुलेटरी डक्ट। ये क्या करते हैं, ये क्या करते हैं, स्पर्म को जो है डिलीवर्ड करते हैं, किसमें, यूरेथ्रा के लिए। यूरेथ्रा के मीडियम में ही ये प्रोस्टेट ग्लैंड है साथ ही यहीं पर, तो ये तो बता ही दिए कि प्रोस्टेट ग्लैंड का क्या काम होता है, ठीक है, और इजैकुलेटरी डक्ट का क्या काम होता है। तो सारे चीज़ समझ में आ गई आप लोग को, समझ में आ गई आप लोग को, क्योंकि टेस्टिस में क्या होता है, स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, स्पर्म फॉर्म्ड यानी कि स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, यानी कि स्पर्म बनता है कहाँ, टेस्टिस में बनता है, और यहाँ से क्या होता है, स्पर्म पास होता है, ठीक है। यहाँ से जो है बहुत सारे क्वेश्चंस आ सकते हैं, बन सकते हैं। तो पहले हमने इसलिए आप लोग को डायग्राम समझा दिया कि बाद में अगर क्वेश्चन यहाँ से दो ऑब्जेक्टिव और बनाओ तो आप लोग को समझने में दिक्कत नहीं हो। तो क्या ऐसा पढ़ाना ठीक रहेगा बताइए? आप लोग को ऐसे समझना है या डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देते जाऊँ, उसका आंसर बताते जाऊँ और वहाँ पर थोड़ा जो है उसका क्लियर कर दूँ कि ये ऐसे होता है, ये इसमें ऐसा होता है, वो बताना सही रहेगा या फिगर के द्वारा आपको समझाना सही रहेगा? ऑब्जेक्टिव करेंगे तभी हमारा थ्योरी जा करके कंप्लीट होगा, ठीक। तो ऑब्जेक्टिव हम लोग बाद में कर लेंगे। तो यहाँ से जो है आप लोग का आज मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट जो है यहीं पर हम रखते हैं। अगले क्लास में फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट स्टार्ट करेंगे, लेकिन आप लोग जो है तब तक एनसीईआरटी को चैप्टर नंबर थ्री क्लास ट्वेल्थ के पूरा पढ़ लीजिए, ठीक है। दो बार तीन बार जितना बार एनसीईआरटी पढ़ सके उतना बार एनसीईआरटी पढ़ लीजिए, ठीक ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, फीमेल रिप्रोडक्टिव पढ़ेंगे अगले क्लास में, ठीक।